नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती 2017 के ओल्ड क्वेश्चन पेपर को हल करने वाले हैं। दोस्तों, आज की क्लास में हम mental ability and mental aptitude मतलब मानसिक क्षमता और मानसिक योग्यता वाले टॉपिक को हल करेंगे, जो कि 30 नंबर के क्वेश्चन आते हैं और 30 ही क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इसके पहले दोस्तों जनरल साइंस चैनल पर अपलोड की जा चुकी है इसी पेपर की, और इसी पेपर का लॉजिकल नॉलेज जो अभी आपको सामने दिख रहा होगा, general knowledge and logical knowledge, तो इसमें जनरल नॉलेज को मैंने हल नहीं कराया हुआ है, केवल लॉजिकल नॉलेज मतलब सीधा सा है, रीजनिंग से रिलेट करना है आपके लिए, ठीक है। इसी तरीके से मेंटल एबिलिटी और मेंटल एप्टीट्यूड भी रीजनिंग ही कहलाता है, जिसमें न्यूमेरिकल मैथ्स भी थोड़ी बहुत पूछी जाती है न्यूमेरिकल रीजनिंग के रूप में। तो ये दोनों पार्ट आपको पहले अपलोड की जा किए जा चुके हैं लॉजिकल नॉलेज के और जनरल साइंस के, तो आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती 2017 के ओल्ड को ओल्ड क्वेश्चन पेपर के नाम से आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी, जैसा कि आप सामने देख पा रहे होंगे। ये हम उस टॉपिक पर टॉपिक पर आ चुके हैं, स्क्रॉल करके वीडियो को, mental ability and mental aptitude वाले। इसका मतलब होता है मानसिक क्षमता एवं मानसिक योग्यता, दोनों का सीधा सा सिंपल मतलब है रीजनिंग। अपनी भाषा में अपन को क्या समझना है दोस्तों कि दोनों क्या है, सिंपल सीधी सी क्या है, रीजनिंग है दोनों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, नीचे दिए गए क्रम में अगली आकृति कौन सी होगी? तो देखें एच आई जे, जे कैसा है, उल्टा है, के भी उल्टा है, तो यहाँ पे एल आना चाहिए, तो एल सीधा ऐसा होता है तो एल उल्टा ऐसा रहेगा, मतलब हमारा जो आंसर होगा इस तरीके से जो आकृति होगी वही अपना आंसर हो जाएगा। मतलब फर्स्ट इसका आंसर आपको टिक कर देना है। कौन सा आंसर टिक करेंगे दोस्तों आप, फर्स्ट टिक करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में दोस्तों हमारे लिए बताना है कि जो फाइव नंबर की आकृति होगी इस क्रम से रिलेट करके वो कौन सी होगी। तो पहली आकृति से देखें दोस्तों, दूसरी को रिलेट करेंगे हम, तो दूसरी आकृति में क्या दिया गया है, यहाँ से दो स्टेप घूम के इधर आया हुआ है। ध्यान देना थोड़ा सा आप, है ना, ये केवल मौखिक क्वेश्चन होते हैं आपके, ठीक है ना, रीजनिंग का ही एक पार्ट है। फिर ये रिवर्स इधर गया है, फिर इसके बाद में फिर दो भाग, ध्यान देना यहाँ से देखिए, यहाँ से एक और एक ये दो, तो एक दो ऐसा आप बोल सकते हैं। यहाँ पर फिर से रिवर्स जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा, मतलब ये रिवर्स होके यहाँ जाना है, मतलब जो आकृति बनेगी वो कुछ इस तरीके से बनेगी, ये डिजाइन वाली प्रिंट होनी चाहिए। तो इस तरीके से ऑप्शन हमारा कौन सा आ रहा है दोस्तों, जो इस तरीके से कोई रिलेट कर रहा हो तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा आंसर हो जाएगा। ये दोस्तों आकृतियाँ तभी आपसे हल करते बनेगी जब आप इनकी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसमें बोला जा रहा है कि ओवरलैप किया जाए, अगर दोनों आकृतियों को ओवरलैप मतलब एक के ऊपर एक फिट किया जाए तो कौन सा विकल्प सही होगा। विकल्प यहाँ पर दोस्तों वही सही हो सकता है जिसमें लास्ट में क्या होगा, तीर होगा, फिर सेकंड लास्ट में भी तीर होगा, क्योंकि ओवरलैप जब करेंगे तो ये जो ज़्यादा जो दिख रहा है डार्क दिख रहा है वो हाईलाइट होके आएगा। तो पीछे दो तीर किस में दिख रहे हैं दोस्तों वो देखना है हमारे लिए। अगर हम ऑप्शनों की बात करें तो तीन ऑप्शन, दो ऑप्शन ऐसे हैं, तीन ऑप्शन जिनमें पीछे तीर दिख रहे हैं। तो आगे और हम इसको चेक करेंगे, जो नेक्स्ट हमारी डिजाइन बनेगी वो इस तरीके से बनेगी। क्लियर है? ऐसी कोई आकृति है क्या, दो ऊपर हो एक नीचे हो, इस तरीके से कोई? तो इस तरीके से जो हमारी आकृति है दोस्तों वह केवल और केवल, केवल और केवल कौन सी है दोस्तों, केवल और केवल इस तरीके से फर्स्ट हमारी आकृति आ रही है। कौन सी आ रही है दोस्तों? इस तरीके से केवल और केवल फर्स्ट आकृति हमारी आ रही है, क्योंकि इसमें देखिए स्टार्टिंग में तीन तीर आएंगे, देखो दो वाल आएंगे फर्स्ट आकृति के और एक आ जाएगा सेकंड आकृति का। तो स्टार्टिंग में कितने तीर दिखने चाहिए ऊपर की तरफ, तीन दिखने चाहिए। क्लियर है? और ऐसी कौन सी आकृति है केवल दोस्तों, फर्स्ट आकृति है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का दोस्तों, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन का जो आंसर होगा वो फर्स्ट होगा। क्लियर है? इसी तरीके से question number four, question number four, सात सौ पचास रुपये को ए बी सी के बीच इस प्रकार बांटा गया कि ए अनुपात बी पाँच अनुपात दो है, ए अनुपात बी कितना है पाँच अनुपात दो, और बी अनुपात जो सी दिया गया है वो सात अनुपात तेरह। तो इसको हम इस तरीके से लिख लेंगे। अब आप बोलेंगे कि ऐसा क्यों लिखा है, तो दोस्तों मैंने अनुपात समानुपात का वीडियो ऑलरेडी बनाया है, अगर आप बेसिक सीखना चाहते हैं तो वहाँ से सीख लीजिएगा। जिसके सामने जो स्पेस खाली होता है वह वैल्यू हम पुट कर देते हैं, फिर इनका आपस में गुणा कर देते हैं। ए की वैल्यू है टोटल पैंतीस, ये चौदह, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू तेरह दूनी छब्बीस। सभी को जब हम जोड़ रहे होंगे तो दोस्तों कितना बनेगा पचहत्तर, पचहत्तर यूनिट बराबर सात सौ पचास, तो एक यूनिट बराबर आ जाएगा दस। हमको बताना है कि ए का भाग कितना होगा, तो ए का भाग हो जाएगा तीन सौ पचास, क्योंकि पैंतीस गुणा दस करने पे तीन सौ पचास आ जाएगा। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। अब आप फिर बोलेंगे दोस्तों कि mental ability and mental aptitude में ये मैथ्स कहाँ से आ गई, तो दोस्तों ये न्यूमेरिकल रीजनिंग है, जिसको आप जनरली क्या बोलते हो कि मैथ ज़्यादा आती है, रीजनिंग में भी मैथ आती है। ऐसा ऑफलाइन क्लास में छात्र बहुत बार बोल चुके हैं कि रीजनिंग में भी मैथ आती है, तो ऐसा नहीं है, ये न्यूमेरिकल रीजनिंग ही कहलाती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव, साठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 200 मीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? समय बराबर दूरी बटे चाल होता है, दूरी 200 मीटर की है, समय हमको निकालना है, बटे में क्या आ जाएगा दोस्तों? चाल। चाल कैसी है लेकिन चाल किलोमीटर पर आर में है और जो डिस्टेंस है वो मीटर में है, तो यहाँ पर हम गुणा कर देंगे पाँच बट्टे अट्ठारह का, मतलब हमने किलोमीटर प्रति घंटे को किसमें बदल दिया दोस्तों? मीटर पर सेकंड में बदल दिया। इसको जब हम सॉल्व करेंगे छः का तीन गुना अट्ठारह और छः का ये दस गुना, इसका इंटू ऊपर हो जाएगा यहाँ पर, और ये जीरो से जीरो कैंसिल, तो टोटल जो बनेगा साठ बटे पाँच, मतलब बारह मिनट। बारह मिनट को हम कैसे लिख सकते हैं दोस्तों? बारह बटे अगर हम साठ करते हैं तो एक बटे पाँच मिनट। मेरे हिसाब से ये ऑप्शन रॉन्ग हो सकता है क्योंकि मिनट नहीं आएगा, एक बटे पाँच घंटे आएगा। लेकिन अभी ऑप्शन में जो हमको दिख रहा है हमको वो टिक करना पड़ेगा, ये हम और आपकी मजबूरी होती है एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पर हम टिक करेंगे ऑप्शन नंबर सेकंड एक बटे पाँच मिनट, जो कि एक बटे पाँच घंटे होगा। क्लियर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पाँच से विभाजित होने वाली तीन अंकों की कितनी संख्याएँ होंगी? अब ये बहुत ही लॉजिकल और न्यूमेरिकल मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं। पाँच से विभाजित होने वाली तीन अंकों की, अगर हमसे केवल पूछा जा रहा होता कि तीन अंकों तक की, तब तो थोड़ा आसान था, लेकिन हमसे पूछा जा रहा पाँच से विभाजित होने वाली तीन अंकों की कितनी संख्याएँ हैं, तो तीन अंकों की जो टोटल संख्याएँ हैं वो नौ सौ निन्यानबे हैं, जिसमें हम पाँच से भाग करेंगे तो एक सौ निन्यानवे तक जाएगा। लेकिन इस नौ सौ निन्यानवे में एक से लेकर नौ सौ निन्यानवे तक की संख्याएँ आ गई, लेकिन हमें चाहिए केवल तीन अंकों की संख्याएँ जो कि विभाजित हो रही हो पाँच से। तो दो अंकों की, दो अंकों तक की संख्या में हम किससे भाग दे देंगे दोस्तों? हम भाग दे देंगे, हम भाग दे देंगे पाँच से, जो कि कितना आएगा उन्नीस। और इस एक सौ निन्यानवे में से उन्नीस जब हम घटा रहे होंगे तो एक सौ अस्सी संख्याएं आएंगी। इसका मतलब ये होता है कि जो हमको पता करना है सौ से लेके नौ सौ निन्यानवे तक की, क्योंकि सौ भी सबसे छोटी तीन अंकों की संख्या है और नौ सौ निन्यानवे सबसे बड़ी तीन अंकों की संख्या है। लेकिन जब हम नौ सौ निन्यानवे में सीधे भाग देने लग रहे होंगे तब एक सौ निन्यानवे जो संख्याएं आई हुई हैं वो एक से लेके नौ सौ निन्यानवे तक की डिवाइड आई हुई हैं, लेकिन हमें चाहिए थी केवल तीन अंकों तक की संख्याएं या तीन अंकों की संख्याएं, तो इसमें से हमने एक से लेके निन्यानवे तक में अलग से भाग देना होता है और जो आता है वो ऊपर वाले में से घटा दिया। ये एक ट्रिक होती है या फिर बेसिक अप्रोच होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, इसका हमने गुणा करना है। इसकी भी ट्रिक मैंने बताई हुई है। एक तो ये आप ऐसा ना सोचे कि मैं बोरिंग महसूस करा रहा हूँ आपको, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं सीधा आपको ट्रिक भी बताता जाता हूँ। तो यहाँ से गुणा करने का होता है एक इससे कम करके लिखना इस नंबर से, जिसमें भी हम नौ सौ निन्यानवे से या निन्यानवे से गुणा कर रहे हैं, उससे जो सामने वाला नंबर होता है उसको एक कम करके लिखना होता है, फिर उसी नंबर को नौ सौ निन्यानवे में से घटा देना या फिर निन्यानवे में से, तो यहाँ पे दो अंक आते, ठीक है। नौ में से दो घटाओगे सात आएगा, क्लियर है। फिर नौ में से चार घटाओगे पाँच आएगा, नौ में सात घटाओगे दो, तो इस तरीके से सात सौ बयालीस दो सौ संतावन आ गया। अब बाकी आपकी मर्जी, आपने जैसे करना आप वैसे कर सकते हैं, ठीक है। इसमें डिजिट सम भी लग जाता है। डिजिट सम की प्लेलिस्ट मैंने पूरी की पूरी बना के रखी हुई है, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन या आई बटन में मिल जाएगी, तो आप वहां से सीख सकते हैं और देख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, पिता और पुत्र की आयु का वर्तमान अनुपात है जो नौ अनुपात चार है। क्वेश्चन नंबर एट में पिता और पुत्र की आयु का जो अनुपात है वर्तमान वो नौ अनुपात चार है। ये हुए पिताजी और ये हुए पुत्र जी। पाँच साल बाद इनकी आयु का योग होगा जो कितने वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद आयु का योग होगा जो होगा पचहत्तर वर्ष। लेकिन भैया ये वर्तमान आयु का अनुपात दिया हुआ है, तो पाँच साल बाद दोनों पाँच पाँच साल बड़े हो जाएंगे, मतलब दस साल इसमें से घटा देंगे तो पैंसठ वर्ष इनकी वर्तमान आयु का टोटल आ जाएगा। तो अब यहाँ से नौ और चार तेरह यूनिट बराबर तेरह यूनिट बराबर पैंसठ और एक यूनिट बराबर पाँच वर्ष। हमको बताना है पिता की वर्तमान आयु, तो नौ गुणा पाँच करेंगे, नौ पन्ना पैंतालीस वर्ष, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, पैंतालीस वर्ष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन। अगर दोस्तों आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है या फिर आप बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं और आप साथ ही साथ क्वेश्चनों को लगाना चाहते हैं, तो आप वीडियो को पॉज कर करके क्वेश्चनों के आंसर टिक कर सकते हैं। उसके बाद में आप सॉल्यूशन को देख सकते हैं कि आपने सही किया या गलत। क्वेश्चन नंबर नाइन, कितने रुपए का बीस परसेंट चार सौ रुपये के बराबर होगा। ऑप्शन सामने है दोस्तों, चार सौ रुपये के बराबर होगा, मतलब आठ सौ का तो होगा नहीं, आठ हज़ार का भी नहीं होगा, कितने का होगा, दो हज़ार का हो जाएगा, या फिर आप डायरेक्ट कर सकते हैं, आपकी मर्जी। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, आपने करना दो हज़ार का बीस परसेंट किया कितना आएगा, चार सौ ही आएगा ना। दो हज़ार का बीस पर दो हज़ार का दस परसेंट दो सौ, बीस परसेंट चार सौ, सिंपल। आठ हज़ार का दस परसेंट आठ सौ, बीस परसेंट सोलह सौ, आठ सौ का दस परसेंट अस्सी, बीस परसेंट एक सौ साठ, दो सौ का दस परसेंट बीस, बीस परसेंट चालीस। तो ओरली भी कर सकते हो आप, ठीक है। जिसकी परसेंट की भी प्ले लिस्ट आपको मिल जाएगी यूट्यूब चैनल पर, ठीक है। बारह आदमी द्वारा, क्वेश्चन नंबर दस, बारह आदमी द्वारा किसी काम को नौ दिन में पूरा किया जा सकता है या किया जाता है। छः दिन काम करने के बाद उनके साथ छः आदमी और जुड़ जाते हैं। अब पूरा काम होने में कितने दिन लगेंगे? तो अगर बारह आदमी काम कर रहे हैं कितने दिन तक, बारह आदमी काम कितने दिन तक कर रहे हैं दोस्तों, नौ दिनों तक। तो टोटल काम कितना बना हमारा, एक सौ आठ। ये हुआ भैया टोटल वर्क, टी डब्ल्यू मतलब टोटल वर्क। छः दिन तक काम करने के बाद उनके साथ छः आदमी और जुड़ जाते हैं, मतलब ये जो भैया बारह आदमी है ये छः दिनों तक काम करते हैं, तो कितना काम निपटा देंगे, बहत्तर।
इसका मतलब शेष काम कितना बचा है यहाँ से घटाएँगे तो 36 लेकिन अब आदमी बढ़ चुके हैं, कितने हो गए हैं? छः आदमी बढ़ गए हैं, तो टोटल आदमी कितने हुए भैया? 18 मैन हो गए, 18 आदमी हो गए। ये 36 काम को कितने दिन में कर देंगे भैया? दो दिन में कर देंगे, अठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह आदमी छत्तीस काम को कितने दिन में निपटा देंगे? दो दिन में निपटा देंगे। ये यहाँ पर अगर आपको कोई समस्या है तो आपको टाइम एंड वर्क की प्लेलिस्ट देखनी होगी। अगर आप पहले से तैयारी नहीं कर रहे हैं या फिर आप फ्रेशर हैं, ट्वेल्थ अभी आपकी हुई है और टाइम एंड वर्क की ट्रिक या अप्रोच आपको पता नहीं है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं, क्योंकि बारह आदमी नौ दिनों तक काम करेंगे तो एक सौ आठ ईंटें, बॉक्स या चेयर बनाना, ऐसा अपन मान लेते हैं, दो दिन इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसका यदि कुछ रुपयों को ए बी सी में पाँच सात छः ए बी सी पाँच अनुपात सात अनुपात छः के अनुपात में बांटा जाता है, यदि बी को सी से पैंतालीस सौ रुपये अधिक प्राप्त होते हैं तो सी को कितने प्राप्त होने चाहिए या होंगे? तो देखिए यहाँ पर बी को सी से पैंतालीस सौ रुपये अधिक प्राप्त होते हैं, लेकिन हमारे पास इनका कोई परफेक्ट डाटा नहीं, लेकिन यूनिट का है। तो बी को सी से कितनी यूनिट ज़्यादा प्राप्त हो रहा है? एक यूनिट। तो ये एक यूनिट बराबर पैंतालीस सौ, ठीक है, एक यूनिट बराबर पैंतालीस सौ। हमको बताना है सी को कितने प्राप्त हुए, तो छः गुणा जब हम पैंतालीस सौ करेंगे तो यहाँ पर जो हमारा आंसर बनेगा दोस्तों वह बन जाएगा सत्ताईस हज़ार। क्लियर है? सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल आते हैं कुछ तो, बस हवा बना रहता है कि नहीं बनते नहीं बनते हैं ना, तो आप थोड़ी सी भी तैयारी कर लेते हैं तो सिलेक्शन के चांस आपके हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ए बी से दो साल बड़ा है जो कि सी की आयु का दोगुना है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है दोस्तों। ए बी सी, ध्यान देना भाई, है ना, यहाँ पर आप ध्यान देना चाहें तो आप पॉज करके पहले इसको कर सकते हैं। ए बी से दो साल बड़ा है जो कि सी की आयु का दोगुना है, तो याद रखना बिल्कुल यहाँ पर गांठ बाँध के अपने दिमाग में रख लो, कभी भी जो या जोकी का उपयोग होता है कहीं भी, मैथ रीजनिंग कहीं भी, इसका मतलब है दूसरे अक्षर के लिए ये उपयोग होगा, दूसरे अक्षर या दूसरे आदमी या दूसरा जो कुछ भी वर्ड आर्टिकल कुछ भी दिया हुआ है उसके लिए यह उपयोग होता है। आप देखिए कैसे करेंगे। एक बी से दो साल बड़ा है जो कि सी की आयु का दोगुना है, तो यहाँ पर ए और बी की तुलना तो की जा रही है लेकिन सी की तुलना किसी से नहीं की जा रही है। जिसकी तुलना किसी से ना हो उसको हम सबसे छोटा मानते हैं, तो सी को मान लिया एक्स, सी दो गुना है, बी दो गुना है भैया सी से, तो दो एक्स। अब ए बी से दो बार दो साल बड़ा है तो दो एक्स धन दो। लीजिए सिंपल है, हो गया मतलब आपका आंसर है ना। यहाँ पे ये नहीं दिख रहा है तो मैं फिर से लिखता हूँ कि यहाँ पे जो वैल्यू आनी है वो आनी है दो एक्स धन दो, ये एक ही वैल्यू हो गई। सभी का जो टोटल दिया है वो कितना है सत्ताईस, दो दो चार, दो और दो चार और एक पाँच, पाँच एक्स प्लस दो, दो कौन सा, ये वाला, ठीक है, बराबर सत्ताईस। सत्ताईस का पक्षांतर करोगे तो पाँच एक्स बराबर पच्चीस, तो एक्स बराबर आ गया पाँच। हमसे पूछा जा रहा है ए की आयु, ए की आयु है दो एक्स प्लस दो और एक्स की वैल्यू पाँच, तो पाँच दूनी दस और दो कितना, बारह वर्ष आ जाएगा। तो क्या आपको याद रखना है दोस्तों, जो या जो कि हमेशा दूसरे आदमी, दूसरे अक्षर, दूसरे आर्टिकल के लिए उपयोग होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, एक साथ किसी काम को तीस दिन में पूरा कर सकते हैं ए और बी। कौन? ए और बी एक साथ किसी काम को तीस दिन में पूरा कर सकते हैं। बीस दिन काम करने के बाद बी काम छोड़ देता है। शेष काम को ए द्वारा अकेले करने पर बीस दिन का अतिरिक्त समय लगता है। बी अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करता पाएगा, मतलब कर पाएगा, ठीक है। थोड़ी सी हिंदी में मिसप्रिंट है जो कि इंग्लिश सही माना जाता है। अब देखिए दोस्तों, ये रीजनिंग में ऐसा टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो यही तो एक सस्पेंस रहता है mp police के एग्जाम में कि ये पार्ट वाइज डिवाइड कर देते हैं और सब्जेक्ट वाइज कुछ भी नहीं देते हैं ओपन करके कि भाई इतने के नंबर का देंगे। किसी किसी छात्र को आप देखेंगे तो इसी mental ability and mental aptitude में रीजनिंग ही रीजनिंग आती है, मैथ नहीं पूछते हैं। किसी को मैथ मैथ पूछ लेते हैं, किसी को मैथ रीजनिंग मिक्स पूछ लेते हैं, अपनी भाषा में बात करें तब। तो यहाँ पर देखते हैं, इस क्वेश्चन को हल करेंगे। ए प्लस बी किसी काम को तीस दिन में पूरा करते हैं। यहाँ पर हम टोटल वर्क जैसे बनाते थे अभी तक वही बनाएंगे। हमने तीस मान लिया टोटल वर्क है। ए और बी तीस दिन में ही कर लेते हैं तीस काम को, तो एक दिन में कितना काम करते होंगे, या फिर इनकी जो वर्क कैपेसिटी होगी, कार्य क्षमता होगी, वह कितनी होगी, एक काम पर डे। या फिर चेयर की बात कर लेते हैं, एक चेयर पर डे बना सकते हैं ए और बी मिलके। इतना क्लियर हुआ। आगे दिया है बीस दिन काम करने के बाद बी काम छोड़ देता है, मतलब बीस दिनों तक दोनों ने काम किया, बीस दिनों तक दोनों ने काम किया मिलके, तो ए और बी दोनों मिलके कितना काम करते हैं, एक काम पर डे या एक चेयर पर डे। तो बीस दिनों में कितना काम बनाए होंगे, वो बीस काम बनाए होंगे या फिर बीस चेयर बनाए होंगे, ठीक है ना। शेष काम कितना बचेगा, तीस तो हमारा टोटल वर्क था, ये वाला तीस तो हमारे पास में टोटल वर्क था, ठीक है। तीस में से बीस घटा देंगे तो शेष काम या फिर शेष दस चेयर बची हुई हैं, जो कौन करता है अकेला, क्योंकि भैया बी ने काम छोड़ दिया। तो अब शेष काम किसके द्वारा किया जाएगा, ए के द्वारा किया जाएगा। ए दस काम अकेला कितने दिन में करता है, लिखा हुआ है शेष काम दस काम नहीं, दस तो हमने हल करने पे निकाला हुआ है, लेकिन शेष काम ये करता है बीस दिन में, ठीक है। तो काम बटे दिन बराबर क्या आएगी? वर्क कैपेसिटी आएगी। तो एक ही जो कार्य क्षमता है, वर्क कैपेसिटी एक काम पर डे के हिसाब से ये कर लेता है, एक काम पर डे के हिसाब से। अब पूछा जा रहा है तो बी अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करता होगा? हमसे पूछ रहा है कि भैया बी अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करता होगा। अब बताओ मेरे प्यारे भाई कि जब ए प्लस बी की कार्य क्षमता दोनों की मिला के एक है, ये दी हुई है, यहाँ पर ध्यान देना, ये दी हुई है, ठीक है। तो जब ए की कार्य क्षमता एक बटे दो है, मतलब आधी है, तो बी की कितनी होगी? भैया बी की भी तो आधी ही आएगी ना, बी की भी कितनी आएगी? आधी ही आएगी, क्योंकि टोटल दोनों की कार्य क्षमता मिला के एक है और एक ही एक बटे दो है, तो बी की भी एक बटे दो ही होगी, क्योंकि दोनों की मिला के एक हो रही है। तो बी अकेला उसी काम को, मतलब तीस काम को, बी अकेला कौन से काम को? उसी काम को, ठीक है ना। कितने काम को? तीस काम को। कितने दिन में कर पाएगा? तीस बटे एक बटे दो, क्योंकि टोटल काम बटे कार्य क्षमता बराबर होते हैं दिन, ठीक है। तो ये तीस दूनी साठ यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आया होगा। आंसर कितना हो जाएगा दोस्तों? तीस में जब हम आधे का भाग करेंगे तो साठ निकल के आएगा। ये टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है बेसिकली दोस्तों। अगर हम बात करें तो अगर आपको कोई समस्या है तो ऑलरेडी अपने चैनल Gatiman_Academy पर प्लेलिस्ट डली हुई है टाइम एंड वर्क की, बेसिक फाउंडेशन की, और बहुत अच्छे अप्रोच के साथ, बहुत अच्छी ट्रिक के साथ, तो वहां से आप बेसिक्स को सीख सकते हैं और कवर कर सकते हैं, ठीक है। Question number fourteen, question number fourteen, चौदह, एक व्यापारी अड़तालीस सौ रुपये के अंकित मूल्य की वॉशिंग मशीन को पंद्रह परसेंट और पाँच परसेंट की क्रमिक छूटों पर खरीदता है। यदि वह एक सौ चौबीस रुपये इसके परिवहन पर खर्च करता है और इसे तीस परसेंट के लाभ के साथ बेचता है तो वॉशिंग मशीन का विक्रय मूल्य बताइए, सेलिंग बचा बताइए। अड़तालीस सौ रुपये की भैया वॉशिंग है, कितने की है? अड़तालीस सौ रुपये की वॉशिंग मशीन प्रिंट है, ये प्रिंट प्राइस है, जिसे पंद्रह परसेंट और पाँच परसेंट की क्रमिक डिस्काउंट के बाद खरीदा जाता है। दोस्तों आपको आइडिया होगा पहले से कि प्रिंट प्राइस परसेंट में सौ परसेंट के बराबर होता है, पंद्रह परसेंट डिस्काउंट मिला मतलब सेल कितने में हुई? पचासी परसेंट में, परसेंट का बटे में सौ। फिर से डिस्काउंट दिया जा रहा, क्रमिक मतलब ग्रेजुअल या लगातार डिस्काउंट दिए जा रहे हैं, तो पाँच परसेंट का डिस्काउंट दिया, ये फिर से मेरे प्यारे भाइयों सौ परसेंट के बराबर रेट हो गया अगले डिस्काउंट के लिए। तो पाँच परसेंट का डिस्काउंट फिर से देंगे तो बचा सेलिंग पंचानवे परसेंट बटे में सौ। I hope कि आपको इतनी बात समझ में आई होगी। अगर कोई भी समस्या है प्यारे छात्रों तो इसकी भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी यूट्यूब चैनल Gatiman_Academy पर, तो आप वहां से डिस्काउंट भी सीख सकते हैं। अब यहाँ से तो बात हुई कि इतने में उसने खरीदा, लेकिन परिवहन में भी तो उसने एक सौ चौबीस रुपया का खर्च किया ना।
किया ना, तो वो भी हम इधर ही लगे हाथ जोड़ देंगे। इस पूरे को हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। इस पूरे को जब हम सॉल्व करेंगे मेरे दोस्तों, तो यहाँ से पाँच से ये उन्नीस बार और ये यहाँ पर आप बीस बार इसको कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है ना। ये यहाँ से पाँच से सत्रह बार और ये भी बीस बार, ये जीरो ये जीरो जीरो, इस तरीके से दो दूनी चार, चार का कितना गुना लिखा हुआ है बारह। अब यहाँ से इन सब, इन दोनों को गुणा करना और इसका भी गुणा करना है, तो मैं चाहूँ तो एक बार और लिख दे रहा हूँ, बारह गुणा सत्रह गुणा उन्नीस धन एक सौ चौबीस। तो बोर्ड मास के अकॉर्डिंग पहले गुणा किया जाता है, इन दोनों का गुणा करेंगे आप तो दो सौ चार आएगा। आप कैलकुलेशन या गुणा भाग करने की स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए। उन्नीस गुणा दो सौ चार करोगे तो अड़तीस छिहत्तर आएगा, प्लस एक सौ चौबीस प्लस एक सौ चौबीस इसको जोड़ोगे तो चार हज़ार आ जाएगा। क्या है ये चार हज़ार? ये जिसने खरीदा है उसके लिए कॉस्ट बनी, अब तेरह परसेंट वह इस पे लाभ कमाता है, मतलब कॉस्ट कितने के बराबर है खरीदने वाले के लिए सौ परसेंट के बराबर, तेरह परसेंट लाभ कमाया, एक सौ तेरह परसेंट का बटे में सौ। भैया यहाँ से इसको निपटा दो और इनका गुणा कर दो, तो कितना बनेगा, पैंतालीस बीस रुपया बनेगा, जो कि जिसने खरीदा था ये डिस्काउंट डिस्काउंट परिवहन अरिवहन करने के बाद उसके लिए ये सेलिंग है पैंतालीस सौ बीस रुपया, पैंतालीस सौ बीस रुपया, मतलब आंसर नंबर दो। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, स्थिर जल में एक नाव की चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा है और धारा की चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा की विपरीत दिशा में 5 किलोमीटर की दूरी तय करने में नाव को कितने मिनट लगेंगे? अब इस क्वेश्चन में दोस्तों थोड़ी सी मिसप्रिंट है, हमसे हिंदी में लिखा हुआ है विपरीत दिशा में और इंग्लिश में लिखा है डाउन स्ट्रीम। डाउन स्ट्रीम मतलब धारा की दिशा में और धारा की विपरीत दिशा मतलब अप स्ट्रीम होता है। इसका मतलब हिंदी वाला हमेशा गलत माना जाता है, सही कौन सा माना जाएगा मेरे भाई? सही माना जाएगा इंग्लिश वाला। तो लास्ट में जो हमको ज्ञात करना है वो क्या कहलाएगा? डाउन स्ट्रीम ही कहलाएगा, धारा की दिशा में ही कहलाएगा। स्थिर जल में नाव की चाल है भैया दस किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब बी बोट की चाल दस किलोमीटर प्रति घंटा और वाटर की चाल, पानी की चाल है जो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है। जब धारा की दिशा में नाव जाती है तो चालें जुड़ती हैं, जुड़ती हैं चालें दस और पाँच पंद्रह, क्योंकि आप दस की चाल से चल रहे हैं पानी में, पानी आपको सपोर्ट कर रहा है, पानी आपको सपोर्ट कर रहा है पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, तो आप पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दौड़ने लगे या तैरने लगे, ऐसा आप बोल सकते हो। कितनी दूरी तय करना आपको? पाँच किलोमीटर की। तो दूरी बटे चाल बराबर क्या निकल के आता है? समय। तो पाँच बटे पंद्रह मतलब एक बटे तीन घंटे हमको बताना है मिनट में। तो एक बटे तीन घंटे में गुणा कर देंगे कितने का भैया? साठ का। तो यहाँ से मिनट निकल के आएँगे जो बीस मिनट, तो आंसर हमारा हो जाएगा बीस मिनट, ठीक है। क्वेश्चन अब देखिए दोस्तों, आप बिलीव नहीं करेंगे कि जो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है ये बोट एंड स्ट्रीम का है, लेकिन कौन से टॉपिक में दिया हुआ है? Mental ability and mental aptitude. सीधा सा बात, सीधी सी बात है, अपनी भाषा में बोले रीजनिंग वाले टॉपिक में दिया हुआ है। तो ऐसा होता है और हो सकता है, क्योंकि एक जो न्यूमेरिकल मैथ्स होती है, न्यूमेरिकल का सॉरी अर्थमेटिक मैथ, अर्थमेटिक रीजनिंग भी होती है ना, अर्थमेटिक और न्यूमेरिकल रीजनिंग भी होती है, जो कि अर्थमेटिक रीजनिंग में पूरे टॉपिक मैथ के आ जाते हैं। यही वजह है कि मेंटल एबिलिटी और मेंटल एप्टीट्यूड में पंद्रह नंबर क्वेश्चन के जैसे वोट एंड स्ट्रीम के क्वेश्चन, हाँ बात यह है कि सरल हैं क्वेश्चन, लेकिन आखिर है तो boat and stream arithmetic math का है, जो कि अर्थमेटिक रीजनिंग के रूप में उपयोग किया जा रहा है, और जिसको आप बोलते हो कि मैथ आती है, ज़्यादा मैथ आती है पुलिस में, ऐसा नहीं है, ये रीजनिंग है, लेकिन हम बोल सकते हो कि मैथ आती है, तो दोनों आपको कवर करना है। डिपेंड करता है कि आपको कौन सी शिफ्ट में कौन सा पेपर फंस रहा है, अलग अलग आते हैं पेपर सेट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16, दो व्यक्तियों की आयु का अंतर पाँच वर्ष है, यदि उनकी आयु का योग 144 के वर्गमूल के बराबर हो तो दोनों में बड़े की आयु कितनी होगी? 144 का वर्गमूल मतलब 12, टोटल दोनों की आयु का 12 वर्ष है और अंतर दो वर्ष है। अब ऐसे कौन कौन से पेयर बन सकते हैं? दो व्यक्ति हैं, छः और छः बारह, ऑप्शन नंबर दो गलत हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? क्योंकि छः और छः बारह, टोटल बारह होना चाहिए ना, तो ये अंतर जीरो होगा। तो ऑप्शन नंबर दो, ऑप्शन नंबर दो में दस और दो बारह होगा ना, तो अंतर होगा इनका आठ, जो कि गलत हो गया। ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन, सात और पाँच बारह, अंतर हुआ दो, मतलब ऑप्शन नंबर तीन हमारा राइट जाएगा। इसको चेक करने के या हल करने के बहुत सारे तरीके हैं, एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई बराबर से विलोपन विधि से भी कर सकते हैं, एक्स माइनस वाई दो और एक्स प्लस वाई बराबर बारह, यहाँ से एलिमिनेशन मेथड लगा के भी कर सकते हैं आप, नहीं तो मेरे हिसाब से आप ओरली कीजिए। कुछ सरल क्वेश्चन भी आते हैं जैसे क्वेश्चन नंबर सोलह, तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा तीन, मतलब सात वर्ष आ जाएगी बड़े वाली की आयु, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, ए की आयु उसके पुत्र की आयु की छह गुनी है, ए के पिता की आयु उससे चालीस वर्ष अधिक है, उन सबकी कुल आयु 118 वर्ष है, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो हमारे लिए 19 दिया गया है, इसमें क्या लिखा हुआ है कि भैया सॉरी सत्रह दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, सत्रह है। जो ए की आयु है उसके पुत्र की आयु की कितनी गुनी है, छह गुनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम पुत्र जी लिख लेते हैं, फिर ए लिख लेते हैं, फिर ए के पिता, ए के पिताजी इधर लिख लेते हैं, यहाँ कहीं कहीं भी लिख लें उससे कोई इशू नहीं। ए के ये पिता है, ये साइन बना हुआ है ए के पिता। ए की आयु उसके पुत्र की आयु छह गुनी है, मतलब इसको एक्स मान लेते हैं, जिसकी तुलना किसी से नहीं होती उसको सबसे छोटा मानते हैं, कहीं भी पढ़ रहे हो चाहे मैथ में चाहे रीजनिंग में। तो ए की आयु छह एक्स हो जाएगी। ए के पिता की आयु उससे चालीस वर्ष अधिक है, मतलब किससे, ए से, तो छह एक्स धन चालीस। सभी की आयु का टोटल एक सौ अट्ठारह है, सबको जोड़ दो, छह और छह बारह और एक तेरह एक्स प्लस चालीस बराबर एक सौ अट्ठारह। इसका पक्षांतर करेंगे तो x बराबर 118 में से 40 घटाओगे तो वो कितना आ जाएगा, अठहत्तर बटे में ये तेरह बटे में जाएगा तो इधर तेरह का छः गुना अठहत्तर, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? छः। हमें पूछिए एक ही आयु तो छः का छः गुना छत्तीस। अब ऐसा तो नहीं लग रहा आपको मैं कैलकुलेशन स्पीड में कर रहा हूँ तो यही स्पीड आपको वहाँ पे फॉलो करनी है ना, इस वजह से मैं स्पीड में कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर अठारह, पचास विद्यार्थियों के प्राप्त अंकों का औसत पचहत्तर है। यदि एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त छियासी अंकों को छत्तीस लिख दिया जाए तो अंकों का सही औसत क्या होगा? भैया टोटल कितना? पचास विद्यार्थियों का जो औसत है वो पचहत्तर है, तो टोटल इनका कितना हो जाएगा सभी का? टोटल जो सभी का बनेगा सैंतीस सौ पचास अंक बने ना, सैंतीस सौ पचास अंक बने। लेकिन समस्या ये आ गई कि छियासी को एक विद्यार्थी के अंकों को, एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त छियासी अंकों को छत्तीस लिख दिया, मतलब कितना कम लिखा है। एक तो ये तरीका है, इसमें से छियासी घटाओ छत्तीस जोड़ दो। एक ये देख लो कि छियासी अंकों को छत्तीस लिखा है, मतलब कितना कम लिखा है। छियासी में छत्तीस घटा दोगे तो मतलब पचास कम लिखा है, तो पचास ही जोड़ दो, तो आपको थोड़ा सा कम मेहनत करनी पड़ेगी। या फिर आप पहले छियासी घटाओगे फिर छत्तीस जोड़ोगे, बात वही होगी, मतलब आप सीधा सा पचास इसमें ज़्यादा कर रहे हैं, या आप ऐसा अंतर कर दें। इनका टोटल करेंगे तो ये बनेगा आपका अड़तीस सौ। अब पूछा जा रहा तो सही औसत, छात्र तो अभी भी पचास है ना, तो पचास से डिवाइड कर दो, कितना आ जाएगा? छिहत्तर। आंसर होगा आपका सेवेंटी सिक्स। ये किसका क्वेश्चन है? औसत का, आप जानते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पंद्रह लोगों के एक समूह में लोगों की औसत आयु पैंतालीस वर्ष है। दो व्यक्तियों के निकल जाने पर पांच वर्ष बढ़ जाता है। निकलने वाले दोनों व्यक्तियों की औसत आयु ज्ञात कीजिए। पंद्रह लोगों के समूह में लोगों की औसत आयु पैंतालीस वर्ष है, तो टोटल उनकी आयु कितनी होगी भैया? पैंतालीस गुणा पंद्रह बराबर छः सौ पचहत्तर वर्ष। छः सौ पचहत्तर वर्ष होगी ना। दो व्यक्ति निकल गए तो कितने बचे? तेरह। तो उनकी औसत आयु कितनी बढ़ जाती है? पाँच वर्ष बढ़ जाती है। पैंतालीस से कितनी हो जाती है? पचास हो जाती है। तो टोटल आयु कितनी आई दोस्तों? यहाँ पर आएगी छः सौ पचास, मतलब सही है। देखिए यहाँ पर पहले जो पंद्रह लोग थे तो छह सौ पचहत्तर वर्ष आयु आ रही थी, अब दो लोग कम गए तो तेरह बचे तो आ रही है छह सौ पचास आयु। कितनी आयु कम हो रही है दोस्तों, क्या पूछा जा रहा है? तो बढ़ जाता है निकलने वाले दोनों व्यक्तियों को औसत आयु। तो यहाँ पर अब आ रही है दोस्तों 650, पहले 675 थी तो कितनी कम हो गई? 25। तो दो लोग निकले ना, तो डिवाइड बाय दो कर देंगे तो साढ़े बारह उनकी औसत आयु होगी दोनों की जो निकल के गए हुए हैं इस ग्रुप से, ठीक है। ये भी औसत का ही क्वेश्चन है, इसके पहले भी औसत का मतलब देखिए ये बनाते हैं, क्या करते हैं mp police PV वाले पेपर को, मन से कहीं से भी उठा के दे देते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस, विश्व कप में सेमीफाइनल तक सात मैचों में युवराज का औसत पैंसठ था। मतलब युवराज हैं जो सात मैचों तक यह पैंसठ रन बना रहे थे विश्व कप में। युवराज को आठवें मैच में कितने रन बनाने चाहिए कि फाइनल मैच में उसका औसत पचासी हो जाए? मतलब अभी औसत कितना है? पैंसठ। हो जाए पचासी। कितना बढ़ाना है भैया इनको औसत युवराज साहब को? बीस रन बढ़ाना है। कितना बढ़ाना है? बीस रन बनाना है, सॉरी बढ़ाना है, औसत में बीस रन बढ़ाना है सभी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखें उसे पैंसठ तो बनाने ही होंगे इस मैच में, पैंसठ तो बनाने होंगे, सॉरी पैंसठ तो बनाने ही होंगे, हाँ है ना। इसके अलावा आठवें मैच में उसे इतने ज़्यादा रन बनाने होंगे कि वह हर एक पारी को, हर एक मैच को 20-20 रन दे सके, तो आठवीं पारी में गुणा 20 कर देंगे तो 160 ये आ गया प्लस पैंसठ, सभी को जोड़ोगे कितना निकल के आएगा दोस्तों? 225। समझ रहे होंगे ना आप लोग। भैया ये क्वेश्चन जो मैंने इस ट्रिक से बताया हुआ है, ये आपको इतना घुमा फिरा के बताया गया है बुक में और, और भी कोचिंग्स में कि आप इसकी कल्पना नहीं कर सकते। बहुत बड़ा आपको पेज भर जाएगा पूरा, है ना, जो कि मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं। सात मैचों तक औसत था पैंसठ, नया औसत उसे चाहिए आठवीं पारी के बाद में पचासी, मतलब औसत रनों में कितने रन की वृद्धि होनी है? बीस। औसत का मतलब होता है प्रत्येक की वैल्यू, एवरीवन ईच वैल्यू, ठीक है, सभी की वैल्यू प्रत्येक की। तो यहाँ बीस बीस रन सभी पारियों में बढ़ना है, मतलब उसे पैंसठ तो बनाने ही पड़ेंगे ना जब बढ़ना है, और अधिक और बनाने पड़ेंगे ताकि वह सभी मैचों को या सभी पारियों को बीस बीस रन की वृद्धि दे सके। तो यहाँ से पैंसठ तो वह बनाएगा बनाएगा, प्लस आठवीं पारी में बीस रन, बीस बीस रन ज़्यादा बनाएगा आठ पारियों के लिए, तो आठ गुणा बीस किया, एक सौ साठ रनों से ज़्यादा बनाने पड़ेंगे। इस तरीके से टोटल से दो सौ पच्चीस रन बनाने पड़ेंगे। ये भी औसत का ही क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। ये तो मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, इसके लिए तो आप लिख के रख लो, है ना, गारंटी है, आप कोई भी एग्जाम दोगे आपको औसत से ये क्वेश्चन मिलेगा, इस बात की गारंटी है। तो 225 इसका आंसर। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21, 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही ट्रेन को 75 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को पार करने में आठ सेकंड लगते हैं, तो ट्रेन की लंबाई ज्ञात करें। दोस्तों जो चाल का फॉर्मूला होता है दूरी बटे समय, उसी को हम कन्वर्ट करके दूरी या लंबाई बराबर चाल गुणा समय लिख लेते हैं। लंबाई इसलिए क्योंकि ट्रेन में लंबाई होती है, ना कि दूरी, तय दूरी करती है, लेकिन ट्रेन की लंबाई दूरी के बराबर यहाँ पर इस टॉपिक में चलती है, ठीक है। यहाँ पर 90 किलोमीटर प्रति घंटे की हमारे लिए चाल दी गई है, ठीक है, और जो समय दिया गया है वो आठ सेकंड में पार करती है 75 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को। ये हुई हमारी ट्रेन, ठीक है, ये ट्रेन है भैया, ये ट्रेन है और ये रहा प्लेटफॉर्म। यहाँ से, यहाँ से जब ये ट्रेन आई, ध्यान देना दोस्तों, यहाँ से ये ट्रेन आई और इस तरीके से क्या आप बोलेंगे पार कर ली, नहीं कर ली अभी पार, ये पार कर ली तब कहलाएगी जब ट्रेन ऐसे निकल जाएगी। मतलब ट्रेन जब एक प्लेटफॉर्म को पार करेगी तो स्वयं की लंबाई प्लस ट्रेन की लंबाई के बराबर दूरी तय करेगी, ठीक है। तो प्लेटफॉर्म की लंबाई यहाँ पर दी गई है पचहत्तर तो पचहत्तर प्लस ट्रेन की लंबाई के बराबर वह दूरी तय करेगी। यहाँ पर मैंने ये इसलिए जगह छोड़ के रखी क्योंकि ये किलोमीटर प्रति घंटे में और ये सेकंड में है। तो इसके लिए हमारे लिए किसमें बदलना पड़ेगा दोस्तों? मीटर पर सेकंड में, जिसके लिए गुणा करेंगे हम पाँच बटे अठारह। कभी भी किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटे अठारह का गुणा करते हैं मतलब छोटी भिन्न का या छोटी संख्या ऊपर, बड़ी संख्या नीचे, हर में। और जब मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा में जाना होता है तो बड़ी भिन्न से गुणा करते हैं मतलब बड़ी संख्या ऊपर और छोटी संख्या नीचे, इस तरीके से। तो नौ का दस गुना और ये नौ का दो गुना अठारह, दो का चार गुना आठ, चार पाँच बीस, बीस का दस गुना कितना हो जाएगा भैया? दो सौ हो जाएगा, बराबर पचहत्तर प्लस टी। तो टी बराबर फाइनली यहाँ पर कितना निकल के आएगा दोस्तों? 125 मीटर। यही क्या होगी? यही ट्रेन की लंबाई होगी। देखिए दोस्तों, मेंटल एप्टीट्यूड और मेंटल एबिलिटी में टाइम एंड डिस्टेंस या ट्रेन के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसी कंफ्यूजन में या इसी सस्पेंस में वो रखते हैं एग्जामिनर एमपीबी वाले कि कुछ भी दे देते हैं। अब देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, निम्न दिए गए चार पतों में से नीचे दिए गए पते के ठीक समान कौन सा नहीं है। अब इसमें मैं आपको बताऊँ दोस्तों, ये भी अगर आप केवल mp police के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। ये जो पता वाला है ना, एड्रेस वाला, हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन आता है दोस्तों। जितने भी ये एग्जाम होते हैं, जितने भी पारी में, जितने ही शिफ्ट में mp police के एग्जाम होते हैं, हर एक शिफ्ट में ये क्वेश्चन मिलता है। जब ऑफलाइन एग्जाम होता था तब भी ये क्वेश्चन आता था, और जब ऑनलाइन होता है तो हर एक शिफ्ट में ये क्वेश्चन मिलता है। तो ये थोड़ा सा पढ़ना देखना सीखें, आपकी तुरंत की नज़र जो है वो कैसी है, मतलब आप तुरंत कैसे इन चीज़ों को देख पा रहे हैं, प्रेजेंट ऑफ माइंड। तो यहाँ पर अगर जो पहले पते के जैसे देखें तो वैसा दोस्तों दूसरा हमारा नहीं है। दूसरा में क्योंकि B A R O U G H लिखा है, जो कि पते में लिखा हुआ है भाई B O R O U G H लिखा है, मतलब ये ओ की जगह ए लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सेकंड हो जाएगा, ठीक है। ये रीजनिंग का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर तेईस, पचास रुपए प्रति किलोग्राम वाले नमक को अस्सी रुपए प्रति किलोग्राम वाले नमक में किस अनुपात में मिलाया जाए कि निर्मित मिश्र का निर्मित मिश्रण की कीमत साठ रुपए प्रति किलोग्राम हो जाए। ये मिक्सचर एंड एलिगेशन का क्वेश्चन है दोस्तों, जो कि रीजनिंग वाले टॉपिक में पूछा जा रहा है। तो पचास किलोग्राम पचास रुपये प्रति किलोग्राम वाला, ये अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम वाला, बीच वाली वैल्यू या फिर मध्यमान हमेशा बीच में रखते हैं, ऐसे क्रॉस में घटा देते हैं। ये मिक्सचर का या मिक्सचर लगाने का फॉर्मूला है। बड़े में से छोटी वैल्यू घटाते हैं, अस्सी में से साठ घटाओगे बीस, साठ में से पचास घटाओगे दस, दो अनुपात एक हो जाएगा। मतलब दो भाग पचास रुपये प्रति किलोग्राम वाला और एक भाग अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम वाला, इन दोनों को मिलाएंगे तो मिश्रण की कीमत बनेगी साठ रुपये प्रति किलोग्राम। क्वेश्चन नंबर चौबीस, दी गई श्रृंखला का योग ज्ञात कीजिए। ये आपके लिए भैया होमवर्क है, तो आप इसके लिए क्या करें, खुद से ज्ञात करें। टोटल ही करना है, जोड़ना है तो आप जोड़ दें। ये कई तरीकों से हो जाए। एक तो आप सिंपल तरीके से जोड़ सकते हैं, दूसरा डिजिट सम इसमें लगा सकते हैं। डिजिट सम नहीं जानते हैं क्या है तो आपको यूट्यूब चैनल पर जाके प्लेलिस्ट देखनी पड़ेगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अंठानवे चालीस आप जोड़ लेना भैया, है ना, और कमेंट करके बता भी देना कि आपने जोड़ा कि नहीं जोड़ा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, औसत निकालिए। देखिए दोस्तों, औसत के चौथा क्वेश्चन कर रहे हैं अपन, तीन क्वेश्चन पहले और ये चौथा, सभी को जोड़ना है। और औसत का फॉर्मूला क्या होता है? The number of total और नंबर की संख्या। तो सभी का टोटल करना है और जितने नंबर है उतने से भाग दे देना। नंबर भाई कितने हैं? तीन और तीन छः, छः से भाग दे देना है। सभी का जब आप टोटल करेंगे, सभी का जब आप टोटल करेंगे तो जितना भी आएगा उसमें छः से भाग दे देना है। तो आंसर कितना आ जाएगा आपका? इकतालीस आ जाएगा। फाइनली इकतालीस आ जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। मेरे हिसाब से आपको औसत निकालने में कोई परेशानी नहीं होगी। औसत का फॉर्मूला जो आपने बचपन में पढ़ रखा है, चौथी पांचवी से लेके, वही औसत का फॉर्मूला यहाँ पे काम करने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 26, एक परीक्षा में 36% विद्यार्थी अंग्रेजी में और 40% विद्यार्थी हिंदी में फेल हो गए। यदि दोनों विषयों में फेल 20% हुए हों तो पास हुए विद्यार्थियों का प्रतिशत याद करें। भाई 36% किसमें फेल हो गए? अंग्रेजी में। और 40% किसमें फेल हो गए? हिंदी में। दोनों में कितने फेल हो गए भैया? 20% बोथ है ना, दोनों ये हुए हैं दोनों में। क्लियर है? अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपसे तो 36% और 40% वाले विद्यार्थियों में से ही तो 20% इधर लिखा हुआ है, दोनों कोई सब्जेक्ट नहीं है, दोनों इन दोनों सब्जेक्ट की बात कर रहा है। तो एक सीधा जो सबसे अच्छी ट्रिक है, दोनों को जोड़ो और उसमें से 20% घटा दो। छिहत्तर में से 20 आप परसेंट घटा रहे होंगे तो ये बचेगा छप्पन परसेंट। ये आ गए भैया कौन से? ये आए हुए टोटल फेल हुए विद्यार्थी, ये फेल पास पूछे जा रहे हैं। टोटल विद्यार्थी अगर परसेंट की बात करेंगे तो 100 होंगे, 100 में से छप्पन परसेंट क्या हुए फेल, तो पास कितने हुए होंगे भैया? पास हुए होंगे चवालीस परसेंट। पास कौन हुए होंगे? चवालीस परसेंट। अगर इस तरीके से आपको कोई समस्या है करने में तो दूसरा तरीका, दूसरा तरीका देखिए वेन डायग्राम वाला लिया, लिखा गया है या दिया गया है कि 36% विद्यार्थी इंग्लिश में फेल होते हैं, 36% विद्यार्थी इंग्लिश में और 40% विद्यार्थी हिंदी में, लेकिन 20% विद्यार्थी दोनों में। किसमें भैया? दोनों में फेल होते हैं। 20 हुए हैं दोनों में, जिसमें से भाई 40 हिंदी में टोटल, तो 20 केवल हिंदी में हुए होंगे, हाँ या ना। यहाँ पर बात करें 36% अंग्रेजी में हुए हैं टोटल फेल, लेकिन दोनों में 20 हुए हैं, तो बाकी शेष बचे केवल 16% इंग्लिश में हुए होंगे। अब बात करते हैं, यहाँ हमसे पूछा जा रहा है कि पास हुए विद्यार्थी, तो इन सभी को जोड़ो आप, 20 दूनी 40 और 16 जोड़ेंगे आप कितना हो जाएगा? छप्पन परसेंट। तो ये तो हुए भैया टोटल फेल, तो पास कितने हुए होंगे? पास हुए होंगे 44, क्योंकि टोटल क्या होता है हमेशा हर एक चीज़ परसेंट में बात की जाए तो टोटल कितनी होती है? 100% होती है। क्वेश्चन नंबर 27, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल 150 वर्ग मीटर है, ये रहा त्रिभुज है ना, इसका जो क्षेत्रफल 150 वर्ग मीटर, इसके आधार और ऊंचाई का अनुपात, आधार कितना है भैया और ऊंचाई, जो इसका अनुपात दिया गया है वो है तीन अनुपात चार। तो मतलब इसका हम आधार मान लेते हैं कितना, तीन एक्स, और ऊंचाई मान लेते हैं चार एक्स, ठीक है। आधार की लंबाई क्या होगी, जो आधार का क्षेत्रफल दिया उसके बराबर हमको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो आधार का जो क्षेत्रफल होता है, सॉरी त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई होता है, एक बटे दो गुणा आधार तीन एक्स गुणा ऊंचाई चार एक्स, ठीक है। और इसका जो क्षेत्रफल दिया गया है वो कितना है दोस्तों, 150 है, ठीक है। दो से कैंसिल करोगे दो दूनी चार, ये हुआ यहाँ पे तीन दूनी छः एक्स स्क्वायर। क्या हुआ भैया, छः एक्स स्क्वायर। तो 150 बराबर छः एक्स स्क्वायर, छः से इसको आप कैंसिल करेंगे, जब आप इसको छः से कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों 25, क्योंकि 25 छक्के क्या होता है डेढ़ सौ, ये एक्स स्क्वायर के बराबर है। तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा भैया, पाँच आ जाएगा। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच आ जाएगी, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो जो मैंने बोला है ओरली वो आप समझें और ध्यान दें। तो हमें बताना है आधार, तो तीन एक्स बराबर पंद्रह, तीन एक्स बराबर कितना हो जाएगा पंद्रह, इसका आंसर हो जाएगा। तीन एक्स बराबर कितना होगा पंद्रह। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, नीचे दिए गए श्रृंखला में अक्षरों और संख्याओं का क्रम निहित है, गलत संयोजन पहचानिए। इसमें हमें गलत बताना है, ये भी सेम पते जैसा क्वेश्चन, ये भी मोस्ट आईएमपी। अगर आप केवल mp police की बात कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आप लिख के रख लें, दिमाग में गठान बांध के रख लें, ये हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, अट्ठाईस में जो तीसरा ऑप्शन है, हर एक जगह लास्ट से अगर आप चौथे नंबर पे देखें तो जे है, जे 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 हर जगह है, लेकिन तीसरे ऑप्शन में लास्ट से चौथे नंबर पे देखें तो जी है। तो इस तरीके से अगर हम गलत संयोजन की बात करेंगे तो तीसरा हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं, ये आप तुरंत की नज़र कैसी है, मतलब पास की नज़र आपकी कैसी है ये बताना है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, एक्स अपने माल को बाय से बीस परसेंट सस्ता, एक्स है भैया जो अपने माल को बाय से बीस परसेंट सस्ता बेचता है, मतलब बाय कितना, बाय से तुलना हो रही तो सौ परसेंट में बेच रहा होगा, और ये बीस परसेंट सस्ता मतलब अस्सी में बेच रहा होगा, परसेंट या फिर परसेंट ना लगाओ कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से इसकी यूनिट बना सकते हो, ये बना बीस चौके अस्सी, बीस पच्चीस सौ, जो कि मैं डायरेक्ट कर सकता था लेकिन आपको दिखाने के लिए परसेंट लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। जेड का माल, सॉरी यहाँ लिखा हुआ है, एक्स अपने माल को बाय से बीस परसेंट सस्ता और जेड से बीस परसेंट महंगा बेचता है। कौन भैया, एक्स। तो एक्स और जेड का कंपेरिजन यहाँ पे कर लेंगे। ए, ये जो एक्स है वह जेड से बीस परसेंट महंगा बेचता है, तो जेड सौ में तो बेचेगा तो एक सौ बीस में, इसका आप यूनिट बनाओगे बीस छः एक सौ बीस, बीस पच्चीस सौ। एक तरीका तो ये है, इसको आप एक ही लाइन में लिखें तो बाय अनुपात एक्स अनुपात जेड। मैं बताता हूं मैंने एक्स को बीच में क्यों लिखा हुआ है, बाय की वैल्यू पाँच है, कब, जब एक्स की वैल्यू चार है, बाय की वैल्यू सॉरी जेड की वैल्यू पाँच है जब एक्स की वैल्यू छः है। यहाँ से हम इसको अनुपात समानुपात की हमारी ट्रिक के अकॉर्डिंग कन्वर्ट कर लेंगे, जिसके सामने जो वैल्यू खाली है वहाँ पर वो पुट कर देंगे। तो यहाँ पर छः, देखिए यहाँ पे कुछ कॉमन है, बिल्कुल है, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो तिया छः, ती पाँच पंद्रह, एक्स वाई की वैल्यू पंद्रह, छः दूनी बारह, एक्स की वैल्यू और जेड की वैल्यू दो पाँच दस। इन सभी को जोड़ेंगे हम। जब इन सभी को जोड़ेंगे, अच्छा सॉरी नहीं जोड़ना है क्योंकि इसमें हमें ये बताना है जेड का माल बाय के माल से कितना महंगा अथवा सस्ता है। जेड का माल बाय के माल से कितना महंगा अथवा सस्ता है। तो भैया जेड का माल तो बाय के माल से सस्ता है, कितना पाँच, किससे सस्ता है पंद्रह से, तो एक बटे तीन, और एक बटे तीन की वैल्यू होती है भैया तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट या फिर तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट होती है, ठीक है। ये किसकी वैल्यू होती है, ये एक बटे तीन की, या पाँच बटे जब पंद्रह गुणा सौ करेंगे, जब आप पाँच बटे पंद्रह, पाँच बटे पंद्रह गुणा जब सौ करेंगे तो तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट या फिर तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट आ जाएगा, ठीक है। इसी को आप एक लाइन में भी कर सकते थे। एक लाइन में कैसे करेंगे, ये लिखा मैंने y अनुपात x अनुपात z। X अपने माल को बाय से 20 परसेंट सस्ता बेचता है, x अपने माल को बाय से 20 परसेंट सस्ता बेचता है, तो 20 परसेंट सस्ता मतलब चार बटे पाँच में, चार में बेचता है, बाय कितने में बेचता होगा भैया, पाँच में बेचता होगा। और यह जेड से 20 परसेंट महंगा बेचता है मतलब छः बटे पाँच, ठीक है। तो ये छः और ये पाँच हो गया, जिसके सामने जो वैल्यू खाली है उसको हम पुट कर देंगे सिंपल। यहाँ से इसको हल करोगे, वही पुराना अपना तरीका जो अब भी किया हुआ था। क्वेश्चन नंबर तीस, क्वेश्चन नंबर तीस, दो सौ चार रुपये में एक नई शर्ट की कीमत दो सौ, दो, दो हज़ार चार में एक नई शर्ट की कीमत दो सौ पचास रुपये थी, ठीक है, जबकि 2005 में यह चार सौ रुपये हो गई। 2004 से 2005 के दौरान शर्ट की कीमत में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई? 2004 में भैया दो सौ पचास रुपया की थी और 2005 में यह कितने की हो गई, चार सौ रुपये की हो गई। तो कितने रुपए इसकी कीमत बढ़ गई भैया, डेढ़ सौ बढ़ गई। किससे बढ़ गई, ढाई सौ से। तो यहाँ से आप इसको परसेंट में कन्वर्ट कर देंगे जो कि बनेगा तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच मतलब साठ परसेंट। तो कितने की वृद्धि हो गई, साठ परसेंट की। सिंपल सा परसेंट का क्वेश्चन है। I hope कि दोस्तों आपके लिए ये वाला mental ability and mental aptitude का टॉपिक समझ में आया होगा। इसके बाद हमारा टॉपिक बचा हुआ है यही साइंस एंड सिंपल अर्थमेटिक का। तो साइंस का मैंने सॉल्व करा दिया है, केवल सिंपल अर्थमेटिक बची हुई है जो कि हम इसके अगले पार्ट में दोस्तों हल करेंगे। अभी हम हल इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि यही यही वीडियो समथिंग चालीस बयालीस मिनट का हो चुका है। वीडियो की लेंथ ज़्यादा ना होने की वजह से मैं आपके लिए सिंपल अर्थमेटिक वाला पोर्शन अगले वीडियो में लेके आऊँगा। I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई समस्या होती है तो कमेंट के दरवाजे खुले हुए हों, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एवं शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्त यारों में। Thank you.